नमस्कार, foodie woodie में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं तरबूज का tutti frutti. अभी मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ये खरबूज तरबूज का कैसे निकालते हैं। अभी जो वाइट पार्ट रहता है, ये ये जो वाइट पार्ट रहता है तो इससे मैं कट करके ऐसे बारीक बारीक पीसेस में कट करके, हाँ मैंने इसके ऐसे इस तरह से बारीक बारीक पीसेस कट कर लिए हैं tutti frutti के लिए। मेरा पानी अभी बॉईल हुआ है तो मैं अभी इसमें ये tutti frutti कट किया हुआ ऐड कर दूंगी। इसको मैं करीबन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पकाऊंगी। अभी मैं इसको धीमी आंच पर ढक्कन रख के पकाऊंगी। अभी इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होता जा रहा है, ये आप देख सकते हैं। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर इसमें चीनी ऐड करेंगे, मतलब चीनी पक जाएगी इसमें। मैंने करीबन ये दो सौ ग्राम चीनी ली है, इसमें हिलाते जाऊंगी और थोड़ा सा ये चाशनी जब होने लगेगी तब ये इसको मैं ऑफ कर दूंगी। सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है और ये अपना tutti frutti पक चुका है। करीबन मैंने ये अभी दस से पंद्रह मिनट तक पका लिया है tutti frutti. अभी ये पूरी पक चुकी है। अभी मैं इसको ऑफ करके ठंडा होने के लिए रख दूंगी। ठंडा होने के बाद इसमें हम कलर ऐड करेंगे। अभी आप देख सकते हैं मैंने तीन हिस्सों में बांट लिया है अपना tutti frutti, वो भी थोड़ा सा चाशनी के साथ बांट लिया है, मतलब इसमें चाशनी चाशनी पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए।
आपको जो चाहिए वो आपके पसंदीदा कलर आप इसमें मिला सकते हैं। मैं इसमें ऑरेंज, हरा और रेड कलर यूज़ करूँगी और इसको मैं दो घंटे रख दूँगी, मतलब ये थोड़ा सा मीठा हो जाएगा।
दो घंटे।
अभी मैंने इसको तीन कलर में अलग अलग से रख दिया है। इसको मैं करीबन अभी एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। बाद में इसको ये पूरा चाशनी निकाल निकालने के लिए छलनी का इस्तेमाल हम इस तरह से एक बाउल लेंगे, उसके ऊपर ऐसे छलनी लगाएंगे और ये एक एक करके ऐसे डालते जाएंगे, मतलब इसका पानी सब नीचे उतर जाए और ये थोड़ा सा सूखा हो जाए। आप देख सकते हैं इसका हरा रंग। आप देख सकते हैं इसको मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। अभी इसको मैं सूखने के लिए एक घंटा करीबन रख दूंगी। बाद में ये tooti footi अपनी रेडी हो जाएगी। अभी भी रेडी ही है, सिर्फ ये सूखने के बाद फुल रेडी हो जाएगी। है ना आसान रेसिपी tooti footi की। आपने पपीते की रेसिपी देखी है, अभी ये खरबूज की रेसिपी है। है ना tooti footi की आसान रेसिपी। इसको हम पाइनएप्पल शीरा में इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से भी डेजर्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं और ये छः महीने तक वैसे ही आप फ्रिज में रख सकते हैं और छोटे छोटे बच्चों को भी ये पसंद आई। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्ते।